अब दोस्तों तो रेडी मौरी ब्लॉक में आपका स्वागत है आज इस प्लेंडर बाइक करेंगे वियाज 6 डिजिटल मॉडल है तो इस प्लेंडर बाइक है तो उसके अंदर हम लाइमेशन करने वाले हैं तो यह लाइमेशन के रोड लगे है हमारे पास सारे और उसमें हम इ क्वालिटी में और एक यह फ्लैसर आता है हमारे पास यह देखो फ्लैसर है जिसको हम एड़ करेंगे उसमें और आपको जलाके और किनेक्शन करके दिखाएंगे यह 12 वोड का डीसी है और इसे हम लगाके आप तो सारे किनेक्शन करके दिखाएंगे तो चलते हैं पहले हम दोस्तो तो आज जो गाड़ी हमारे पास खड़ी है इसकी जो दुलाई कर रहा है भाई इस पर लैमेशन ट्रांसपरेंट होने वाली है तो देखते रहें वीडियो में और मैं आपको दिखाता हूँ यह ट्रांसपरेंट लैमेशन है और बहुत बढ़िया क्वालिटी प्र और लगने के बाद साइन भी जोवर जस्त रहती है और हम इसको पूरी एक साइड में लगाकर आपको दिखने लगए कैसे लगती है एकदम और जब हमारी साइड में अब लग चुकी है तो हम उससाइड में जाते हैं फड़ा फड़ करते हैं लैमेशन तो इससाइड की हम करके एंड में आपको दिखाते हैं कॉटिंग करके कैसी लखकी है यह बड़ा र्मिशन तो हम फड़ा करते हैं टंगी पर फिर आपको एक एक कर करके सब दिखाएंगे कहा कहा मेसंद हो चुकित है हमारी गाड़ी में और गाड़ी जब लाड़ी जाती तो दिखेगी नहीं आपको कैसी लगी वी थी इस गाड़ी में करते हुए तो दिखेगी लेकिन लगने के बात नहीं दिखेगी आपको लैमिसन है इस गाड़ी के तो इसका यही खासियत है ट्रांसफरेंट वाली का तो हम फड़ा-फड इसके वाइजर को करते हैं तो इसका हमने दूल दिया है बड़ी अगर के साफ किलीन कर दें और फिर इस पर भी हम लगा देते हैं तो इसकी वायर की हो चुका है यह वायर और इसका हम कटिंग बाद में करेंगे क्यूंकि हम पहले इसकी सारी लामेशन करके पैनल की करते हैं विस साइड में तो देखना दोस्तों बाद में लगी कैसी लग रही है तो आपको कटिंग के बाद एकदम बढ़िया लगी कि और ये पैनल की हम लामेशन सीट काट के और पैनल को इसको बढ़िया गर के साफ करते हैं पानी की मतलस से जितना होसके उतना साफ करने था कि कहीं डेस्ट न रह जाये बावल साजाते मसलें या स्क आप कर लिया साप और फिरेश की लाइमिशन हो रही है और इसके पीछे की टैल है इस पे भी हम ने सर्ट लगाते हैं ट्रांसपारेंट इसमें पूरी गाड़ी के अंदर लाइमिशन हो चुपी है और इसकी हम कटिंग करते है फड़र झाल झाल तो दोस्तो ये इस गाड़ी पर कटिंग हो चुकी है तो हम इस पे एक टेक्सीट के लिए एक ये लगाने वाले हैं सीट के नीचे ताकि इसके नीचे कोई हमारा कि इस क्रैश ना आए इसलिए लगा देते हैं तो इससे सीट से कोड़िड रहता है तो हमारे पास ये भलाफ है और पीछे चलते हैं चलते हैं इसके प। जाले के वाद देखने कि इतना प्रेमिन क्वालिटी का आए और जलता ही बहुत बढ़ी आनना इसका पाल़ एक बढ़ी लगता है। कि इसको फिट करने के बाद हम इसमें एक चीज़ लगाने वाले हैं वह हमारा यह हमारे पास फ्लेसर जिसमें 12 वॉल्ट DC क्रंड इसको DC बोलते हैं 12 वॉल्ट का है और इसमें हम लगाएंगे इस गाड़ी के अंदर तो वाजर को हम खुल के और इसके अंदर फिट करते हैं कि देख लें देहां से लोग कि किनेक्शन मेन होते हैं इसके अंदर तो इसमें जो रैड कलर का है और एक जो मतलब इसका प्लिस वाला इंडिकेटर का जो होता है वो इसमें प्लैसर का यालो कलर की जो वायर है वो इसको लगाना है प्लस वाले में तो दोनों इंडिकेटर को जोड़के और फिर इसमें माइनस वाला है जो ब्लैक हमारे पास उसको भी जोड़के दिखाएंगे आपको कहां पर लगा तो पहले ही प्लस वाले लगा देते हम येलो वाले से प्लैसर के तार और ये हमारा रैट कलर का है तो इसके लिए भी हमने एक सुच एक सुच हमने इसके लिए मगाया है तो इसमें सुच भी लगेगा तो ये ब्लैक वाला है तो ये ब्लैक वाला है और एक रैड वाला है तो पहले हम इसको सुच लगाते हैं और इसमें रैड वाला तार जोड़ देते हैं तो पहले हम सुच फिट करते हैं इसके लिए तो ये स इसके साथ एक साथ जलेंगे सारी इंडिकेटर और वो नॉर्मल रहता है इससे हम जैसे भी जलाने चाहें जिस मोड पे जल जाएंगे तो इसको हमने कार जोड़ दिये हैं और इसके हम टेपिंग यह प्लैक वाला है यह माइनस का होता है अर्थिंकादार यह खहीं भी लगा आर्थिंक के लिए फिलाल हम इंडिकेटर में कर देते हैं इसको फैट और इसको हम टेपिंग टेप लगा जते हैं पहले हमारी एक ब्लैक तार है सुच वाली वह हम सुच जो है वहारा बाटर भी निकला है इसके अंदर पानी बहुत निकला आया तो हम इसका प्ले से साफ क आर अधरे अर्डियो करें तर इसमें लगा के जो प्लेस वाला है सुच काड़ डायर्ट के पावर क्रेंट राता है तो वह उसमें लगाया जागार इअंब औरते यह फिट Dreth कर देते हैं और एक साथ तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सेर कर दें और देखो इसके अंदर एक ये वात है जिस मोड पर चेंज करना चाहूं आप कर सकते हो चेंज और इसके अंदर जितने मोड हैं इसके अंदर 12-13 मोड होते हैं चेंज कर सकते हो तो देखो कितने बड़ी झाल झाल झाल